हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टो मैं चैनल फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताने जा रहे हूँ धनिया के बोने के लिए, यानि धनिया उगाने के लिए आपको क्या क्या करना पड़ेगा उसके लिए रहे मेरे इस वीडियो में एंड तक लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा क्योंकि मैं आपके लेके आती रहती हूँ जरूरी वीडियो रोज रोज मैं आपके लिए एक अच्छी और जरूरी वीडियो लेके आती हूँ तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर कीजिएगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं फ्रेंट्स सबके से पहले आपको इस तरीके का पॉर्ट लेना है जैसे मैंने लिया है लंबा पॉर्ट नहीं लेना है इसके लिए आपको धनिया उगाने के लिए चोड़ाई वाला ही पॉर्ट लेना है ठीक है फ्रेंट्स उसमें मैंने मिट्टी भर दी थी अब हम धनिये के बीज लेंगे यह देखिए मैं इस तरीके से मार्केट का एक पैकेट ले आया थी धनिये के बीज का और यह पैकेट सिरफ 20 रुपीज का आया फ्रेंट और इसको सूती कपड़े में हम बीज को डालने के बाद हम इस सूती कपड़े को थोड़ा सा पोटली सी बना लेंगे इसकी पोटली बनाने के बाद या तो आप इसमें गांट लगा सकते हैं या फिर उपर से rubber band लगा सकते हैं मैंने इसमें जो है हलकी सी gant लगा के rubber band लगा दिया है देखिए इस तरीके से हम इसमें rubber band लगा देंगे ओके फ्रेंड्स अब साथ ही में आप देख रहे हैं मेरे पास एक पानी का बाउल रखा है अब आप सोच रहे होंगे कि मैं इसको इसमें डुबो दूँगी नहीं फ्रेंड्स इसको डुबोना नहीं है इसमें इसमें हम जो है इसको डुबो करके डब डब करके फिर इसको हम बाहर रखेंगे इसको आपने करीबन 30 सेकिंड तक डुबोना है पकड़ करके ताकि इसमें जस्ट नमी हो जाए थोड़ी सी नमी इसमें हो जाएगी भीग जाएगा, सॉफ्ट हो जाएगा फिर हमें इसको ओवरनाइट जी हाँ फ्रेंड इसको हमें राद भर के लिए इस तरीके से रख देना है बाहर कहीं पर भी आप रख सकते हैं मैंने इसको इसी पनी पर ही रख दिया है और इसे आप किचन में रखिया कहीं पर भी इसको रख दीजिए दैन अब हम ये प्लांट में इसको मिट्टी जो हमने डाली थी उसमें मैंने सुबा इसको बीजों को फैला दिया है देखिए इस तरीके से बीजों को सबको फेला देना है और अपनी फिंगर से इसको धीरे धीरे अंदर की और प्रेस करना है यानि कि पूरा अंदर नहीं डालना है इन बीजों को थोड़ा थोड़ा ही अंदर डालना है और इसके ओपर से मैं इसमें थोड़ी सी मिठी डाल दूँगी उपर उपर सूखी मिठी और डाल करके फिर इसमें बस पानी दे देना है देन आपका ये धनिया बहुत ही जल्दी उख कर सामने आ जाएगा जब ये धनिया उख जाएगा तो मैं आपको उसकी वीडियो जरूर देखाऊंगी और मैंने आज ही इसको डाला है वीडियो को अपने गमले में और अब देखते हैं ये कितने दिन लेता है उगने के लिए तो मैं आपको वो वीडियो जरूर शेयर करूंगी इसलिए आपको मेरी वीडियो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है आप सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर लीजिए और मेरी और भी वीडियो आप जाके देखिए मैंने आपके लिए बहुत ही यूसफूल वीडियो ला रखी है अपने चैनल पर तो कैसे लगी मेरी आपको ये वीडियो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताईएगा फ्रेंड्स तब तब के लिए बाई बाई थैंक यू फर वाचिंग